आज हम बनाएंगे एक हेल्दी ब्रेक्वस्ट ओहा इस ब्रेक्वस्ट में चावल से बना पोपा, अंकुरित दूम, सब्सियां, नाट्स, सबी कुछ है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं एक हेल्दी और चल्दी बनने वाला ब्रेक्वस्ट इसके लिए हमें मीडियम साइस का पोहा लेना है, एकदम पतला नहीं लेना है इसे हमें पानी से 2-3 बार धो लेना है और 2-3 मिनट तक भी गोना है ताकि ये फूल जाए जादा देट नहीं भी गोना है, फिर इसे एक चाली में चान लेना है अगर आपको सुबह काम की जल्दी रहती है तो ये स्टेप आप रात में भी कर सकते हैं धो कर्चाने वे पोहा को आप फ्रिच में रख सकते हैं ताकि सुबह 5-7 मिनट में ये नाश्ता रेडी हो जाएगा अब एक कड़ाई में घी या तेल लेना है, गरम होने पर राई डालनी है, फिर कटी हुई हरी मिट्च कड़ी पत्ता डालना है उसके बाद कटे हुए प्याज को डाल कर हलका गुलावी होने तक भूनना है उसके बाद आलू, गाजर, बीन्स इन सब को डाल कर थोड़ा भूनना है इस पोवा को हिद्धी ट्विस्ट देने के लिए मैंने इसमें अंकुरित मूं डाले हैं जो कि आजकल काफी जगे मार्केट में मिल जाते हैं फिर इसमें हल्दी और नमक डाल कर मिला कर ये सभी सब्जियों को अच्छे से पका लेना है जब ये सब्जियों पक जाए तब इसमें तयार पोवा को कडाई में डालना है और इसमें नमक और चीनी डाल कर अच्छे से मिला लेना है तीस सेकिंड तक घुनने के बाद इसमें एक टेबल स्पूम या स्वादन हुसार निम्बू का रस और धनिया पता डालना है आप चाहें तो उपर से दरदरी कीवी मुफली भी इसमें डाल सकते हैं इससे पोवा में एक नटी और क्रंची फ्लेवर आता है जो कि बहुत ही स्वाद लगता है नट्स हमारी हिल्थ के लिए भी बहुत अच्छे रहते हैं यह एक बहुत ही हल्दी ऑप्शन है हमारे मॉर्निंग ब्रेक्वस्ट के लिए आप इसे कम से कम हफते में दो बार जरूर बना कर खालिए और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और शेयर करिए तो तयार है यह हमारा जटपट बनने वाला हिल्दी ब्रिक्वस्ट हमारावश कर दो आप यह हमारा जापको आपको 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 थायर करेंग करेंग झाल